नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Apni Class में। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को आपके Rajasthan बोर्ड कक्षा सातवीं में गणित मैथमेटिक्स का एक ऐसा पेपर बताऊंगा जिस पेपर के आने का चांस आपकी वार्षिक परीक्षा में बहुत बहुत ज़्यादा है। दोस्तों तो आप देख सकते हैं इस पेपर में ऊपर ही ऊपर लिखा हुआ है कक्षा सातवीं विषय गणित। और दोस्तों इस पेपर में जो आपको टोटल समय दिया गया है वो है ढाई घंटे का और जो पूर्णांक है टोटल वो है पचास अंक। तो इसमें आप देख सकते हैं हमारे पास में इस पेपर का पहला प्रश्न आता है, निम्न में से त्रिविमीय आकृति किसकी नहीं है। तो आपको ऑप्शन नंबर ए दे रखा है घनाभ, ऑप्शन बी वर्त, ऑप्शन सी गोला और ऑप्शन डी शंकु। दोस्तों आप क्या कीजिए, फटाफट से कमेंट बॉक्स में इसका राइट आंसर है वो बताइए, मैं देखता हूँ किस विद्यार्थी की तैयारी गणित सब्जेक्ट के अंदर अच्छी है। तो अब आगे देखते हैं दोस्तों, हमारे पास में दूसरा प्रश्न आता है, कोई भी दो त्रिभुज जिस प्रतिबंध के तहत सर्वांगसम होते हैं वह हैं। तो आपको ऑप्शन दे रखे हैं S S S, S A S, A S A या उपरोक्त सभी। दोस्तों जो भी आपको उत्तर करेक्ट लगता है वो आप इस ब्रैकेट के अंदर भर सकते हैं। तो आगे देख सकते हैं तीसरा प्रश्न है, छियासी पॉइंट उनचास का वर्गमूल है। दोस्तों यहाँ पे आपको ऑप्शन दिए गए हैं, जल्दी से बताइए कि इसका वर्गमूल क्या होगा। तो आगे आप देखिए हमारे पास में चौथा प्रश्न पूछा गया है, दो की पावर जीरो, इसका क्या हल होगा। दोस्तों आपको बताना चाहता हूँ कि कोई भी संख्या होती है हमारे पास में, जैसे एक्स संख्या है, ठीक है, इसके ऊपर यदि पावर जीरो लग जाती है तो इसका मान हमेशा क्या होगा, जीरो होगा। यानी कि कोई भी संख्या के ऊपर जब पावर जीरो लग जाए तो उसका मान जीरो होगा, यानी कि चौथे का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए जीरो। दोस्तों अब आगे देखते हैं हमारे पास में पांचवा प्रश्न आता है, इसमें आपको माइनस सत्रह को माइनस सत्रह से माइनस करना है। क्या करना है दोस्तों, माइनस सत्रह को माइनस सत्रह से माइनस करना है। कहने का मतलब ये है कि हमारे पास में ये माइनस सत्रह हो गया, ठीक है, उसके बाद में फिर माइनस और यहाँ पे इसको माइनस करेंगे तो आप दोस्त जानते ही हैं कि माइनस माइनस क्या होता है, प्लस होता है, ठीक है। क्या होता है दोस्तों, माइनस माइनस प्लस होता है। और दोस्तों माइनस से प्लस हमेशा कटता है, यानी कि ये क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। क्या हो जाएगा दोस्तों, शून्य हो जाएगा। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर डी। दोस्तों अब चलते हैं हमारे पास में छठा प्रश्न आता है। आप देख सकते हैं छठे प्रश्न में आपको रिक्त स्थान की पूर्ति है वो करनी है। देखिए छठा प्रश्न है अट्ठारह का दो बटा तीन कितना होगा, ठीक है, आप कर सकते हो या और फिल इन द ब्लैंक्स है इसे भर सकते हो। आगे देखते हैं सातवां प्रश्न, इसमें आपको कहा है कि पचास डिग्री का पूरक कोण है वो कितना होगा, ठीक है, आपको फिल इन द ब्लैंक्स से वो भरना है। तो आगे आप देख सकते हैं हमारे पास में अब आठवां प्रश्न पूछा गया है, फिल इन द ब्लैंक्स उसके आगे दक्षिणावर्त और वामावर्त दोनों ही दिशाओं में हो सकता है। तो कौन हो सकता है दोस्तों, आपको यहाँ पे रिक्त स्थान है वो भरना होगा। आगे नौवां प्रश्न, आपको क्या करना है, तीन बटा चार को यहाँ पे तीन बार गुणा करना है, तो घातांक रूप वो कितना होगा आपको बताना है, ठीक है। आगे चलते हैं दसवें प्रश्न की तरफ। आपको यहाँ पे तीन ब्रैकेट दिए हैं, ठीक है, आपको बताना है कि द्विविमीय आकृतियाँ वो कौन कौन सी है, तीन आपको बता सकते हो। तो आगे देखिए हमारे पास में अब ग्यारहवां प्रश्न आता है, पच्चीस इंटू दस की पावर चार को सरल रूप में लिखिए। दोस्तों आप सबको पता होगा कि पच्चीस इंटू दस की घात चार, चार का मतलब ये है कि दोस्तों आपको चार यहाँ पे जीरो लगाने हैं, ठीक है। अब इसको क्या करना है, गुणा करना है, तो आपको कुछ नहीं करना, कितने जीरो हैं, चार हैं, तो एक दो तीन चार आप कर सकते हो, यहाँ पे दो लाख पचास हज़ार उत्तर हो जाएगा, ठीक है।
हेलो बच्चों, क्या आपकी पढ़ाई में डाउट्स आते हैं? तो आप घबराइए मत, सबका सॉल्यूशन है डाउटनट। बच्चों, आप किसी भी सवाल में अटक गए हो तो आपको उस क्वेश्चन का फोटो लेना है, फिर क्वेश्चन को क्रॉप करना है और तुरंत पाँच सेकंड के अंदर अंदर आपको उस क्वेश्चन का video solution मिल जाएगा। चाहे आपका क्वेश्चन होमवर्क का हो, CBSE का हो, UP Bihar Maharashtra Rajasthan MP या किसी और बोर्ड का हो, चाहे IIT-JEE, NEET या क्लास छठी से बारहवीं का सवाल हो, इन सब का जवाब मिलेगा Doubtnut App पर। या फिर कोई भी subject हो, physics, chemistry, math, biology, science, आपके सभी सवालों के जवाब मिलेंगे आपको डाउटनट पर। और साथ ही अब Doubtnut App पर पढ़िए Kota की बेस्ट फैकल्टी जैसे GB sir, NJ sir, Akansha ma'am, Prince sir की तरह टॉप टीचर से, यानी अब सारी पढ़ाई होगी Doubtnut App पर। अभी 3 Crore se zyada बच्चे Doubtnut App पर पढ़ाई कर रहे हैं, तो आप भी जाइए Doubtnut App इंस्टॉल कीजिए। आगे हमारे पास में अब बारहवां प्रश्न पूछा गया है, छः बटा सात की पाँच तुल्य भिन्न ज्ञात है, आपको करनी है। उसी के आगे तेरहवां प्रश्न है, इसमें आपको x का मान ज्ञात करना है। दोस्तों आप सब जानते हैं कोई भी ट्राइंगल है तो वो कितनी डिग्री का होता है, 180 डिग्री का होता है। तो इसमें आपको पिचासी प्लस साठ कर देना है और दोस्तों जो हमारे पास में उत्तर आएगा उसको 180 से माइनस कर देना है, आपके पास में x का मान आ जाएगा। ठीक है, इसी प्रकार से आप तीनों की तीनों चीज़ें हैं वो कर सकते हो और x का मान निकाल सकते हो। आगे हमारे पास में चौदहवां प्रश्न आता है, इसमें आपको कहा है कि ट्राइंगल ए डी बी है वो बराबर है किसके, क्वेश्चन मार्क दे रखा है तो आपको बताना है किसके बराबर है। यहाँ पे आपको डायग्राम चित्र भी दे रखा है। आगे चलते हैं पंद्रहवें प्रश्न की तरफ। इसमें आपको सिंप्लीफिकेशन करना है। देखिए इसको आपको हल करना है, जो आपको इक्वेशन दी गई है, समीकरण दी गई है, आप कर सकते हो दोस्तों। आगे सोलहवां प्रश्न है, एक आयत का क्षेत्रफल इतना है, इतना वर्ग मीटर है, चौड़ाई इतनी मीटर है, तो आयत का परिमाप है वो आपको ज्ञात करना है। तो अब आगे हमारे पास में सत्रहवां प्रश्न आता है, इसमें आपको x और y का मान है वो ज्ञात करना है। दोस्तों ये हमारे पास में x है और ये हमारे पास में क्या है, y है। तो आपको बताना होगा कि x और y है वो कितनी डिग्री होगा। आपको इस प्रकार से डायग्राम है वो दे रखा है। आप फटाफट से इन प्रश्नों को अपनी कॉपी पर लिख लीजिए दोस्तों, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये प्रश्न आपकी वार्षिक परीक्षा में आ सकते हैं। तो अब आगे देखिए हमारे पास में दोस्तों अठारहवां प्रश्न आता है। इसमें आपको कहा है कि अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा वर्गमूल है वो ज्ञात कीजिए। जैसे कि वर्गमूल ज्ञात करना है एक हज़ार दो सौ छियानवे का और सोलह सौ का। दोस्तों आगे आप देख सकते हैं अब हमारे पास में उन्नीसवां प्रश्न आता है। एक व्यक्ति अपने दैनिक भोजन से प्रतिदिन औसतन तीन हज़ार कैलोरी ऊर्जा ग्रहण करता है। वैज्ञानिक संकेतन में प्रदर्शित कीजिए कि वह पूरे एक वर्ष में कितनी कैलोरी है वो ऊर्जा ग्रहण करेगा। तो आगे आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, अब हमारे पास में बीसवां प्रश्न आता है। इसमें आपको कहा है कि ट्रायंगल ए बी सी की रचना कीजिए जब ए बी बराबर पाँच सेंटीमीटर हो, एंगल ए पैंतालीस डिग्री हो और एंगल बी कितना हो, साठ डिग्री हो। दोस्तों आप आसानी से एक ए बी सी ट्रायंगल की रचना है वो कर सकते हो। दोस्तों इस प्रकार से मैंने आपको इस वीडियो के अंदर आपके Rajasthan बोर्ड कक्षा सातवीं में जो गणित का पेपर आने वाला है वार्षिक परीक्षा का, उसका एक बिल्कुल रियल पेपर बताया। दोस्तों यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अब दोस्तों मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।